नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त हर्शी बंसल आप सभी का स्वागत अपने इस चैनल मिश्टर ग्रोथ में फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसे डिवाइस की इंफोर्मेशन शेर करूँगा जिसको अपने घर पर लगाने के बाद आपका हजारों रुपे का इलेक्ट्रोनिक समान खराब होने से बच सकता है फ्रेंट्स यह जुरूरी नहीं की हर डिवाइस को आप अपने घर पर लगवाएं लेकिन हर डिवाइस के बारे में आपको नोलेज जुरूर होनी चाहिए इस डिवाइस का नाम है Home Voltage Protector मैंने 5 साल पहले इस डिवाइस को अपने घर पर लगवाया था और एक लोकल मकैनिक से ही 13 सुरुपे में इस डिवाइस को असेंबल करवाया था और अभी तक लगबग दो बार मेरे को इसका benefit भी मिल चुका है शायद आपने भी डवल फेस के बारे में सुना हो यनकी 220 वोल्टेज की जगा 440 वोल्टेज का एकदम से आ जाना हमारी कलोनी के कुछी घरों में वोल्टेज प्रटेक्टर डिवाइस लगा हुआ था जिसके वज़से उनका कीमती समान खराब होने से बच गया अदरवाइस काफी घरों में टीवी, रेफ्रिजेटर, एसी वगारा जल गए लेकिन जिन भी लोगों ने सेफटी के बारे में पहले सोचा उनका सारा समान खराब होने से बच गया ज़्यादा तर हमारे घर के इलेक्ट्रोनिक डिवाइस हैं वो तब खराब होते हैं वोल्टेज को कम या ज़्यादा नहीं करता, बनकि कम या ज़्यादा होने पर लाइट को कट कर देता है इसलिए स्टैपलाइजर और ये वोल्टेज प्रोटेक्टर दोनों अलगलग चीजे हैं अगर आपके घर की में स्टैपलाइजर पहले से लगा हुआ है, तब भी आपको कनफर्म कर लेना चाहिए कि इसमें हाई एंड लो वोल्टेज कट वाला प्रोटेक्टर लगा हुआ है या फिर नहीं लगा हुआ अगर आप भी इस वोल्टेज प्रोटेक्टर को अपने घर पर लगवाना चाहते हो, तो आप अपनी सिटी की कोई भी फेमस शोप पता कर लीजिए, जो स्टैपलाइजर वगारा बनाते हो, तो उनसे आप इस डिवाइस को बनवा सकते हो या फिर अगर आप ओनलाइन इस डिवाइस को परचेज करना चाहते हो, तो एमसन पर ये दोनों उप्षिन में आपको मिल जाता है, यानि कि अगर आपके घर पर सिंगल फेस का कनेक्शन है, या फिर थ्री फेस का कनेक्शन है, दोनों के लिए ही आपको ये डिवाइस मिल बट ये एमसन पर आपको थोड़ा कोस्टली पड़ता है, क्योंकि इसमें कुछ एक्स्टा फीचर दिये गए है, पहला फीचर एक्स्टा ये है कि इसमें आपको क्रण टाइम में वोल्टेज कितना आ रहा है, ये देखने का मीटर मिल जाता है, और सेकिंड इसमें होने पर भी ये घर की इलैक्सिटी को कट कर देता है, और थर्ड इसमें आपको एक्स्टा फीचर ये मिलता है, कि अगर किसी भी तरह का ओवरलोड होता है, तो भी ये घर की इलैक्सिटी को कट कर देता है, अगर आप इस डिवाइस को ओनलें प्रचेज करना चाते हैं, तो single face और three face दोनों ही तरह के device का link आपको वीडियो के description में मिल जाएगा friends वीडियो अच्छी लगी हो तो like करना मत भूलिएगा और अपने friends के साथ relative के साथ share कर दीजिएगा और हम जल्दी मिलेंगे किसी और ने वीडियो के साथ